अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back xpacademy.com, जहां पर आप step by step CSS urdu जुबान में सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, CSS के आज के इस लेसन में आपको पैडिंग के बारे में बताने जा रहा हूं। बेसिकली हमारे पास यहां पर दो प्रॉपर्टीज कुछ ऐसी हैं जो आपको एक जैसी दिखाई दे रही होती हैं, जिनमें आपके पास एक margin है और एक padding है, लेकिन ये दोनों एक दूसरे के साथ काम करती हैं। Margin बेसिकली करता है क्या, जैसे मैंने आपको पहले लेसन में बता दिया था, आपके पास एक एलिमेंट को दूसरे एलिमेंट के साथ फासला जो उसके अंदर होता है उसको वो कम या ज्यादा करता है, यानी कि उसका margin अप एंड डाउन करता है, इंक्रीज एंड डिक्रीज करता है, चाहे वो अप एंड डाउन हो या राइट एंड लेफ्ट हो। अब padding क्या करता है? Padding बेसिकली आपके पास जो आपका ऑब्जेक्ट एलिमेंट होता है, एलिमेंट और बॉर्डर्स और उस अंदर जो उसके अंदर जो भी कोई ऑब्जेक्ट आपके पास होगा उसके अंदर इफेक्ट डालेगा। लेट्स से आपके पास एक पैराग्राफ है, पैराग्राफ में आपके पास पैराग्राफ है यानी कि टेक्स्ट है और उसके साथ आपका बॉर्डर है। अब उनके अंदर आप कोई खास वैल्यू, खास उसके अंदर कोई फासला देना चाह रहे हैं, उसके लिए फिर आपको यूज करना पड़ता है padding. मिसाल के तौर पे जैसा कि हमने दो तीन लेसन पहले में हमने देखा था कि हमने बॉर्डर को एक वैल्यू अप्लाई की थी बॉर्डर रेडियस के नाम की। जब हम उसको बॉर्डर रेडियस देते हैं तो क्या होता है, साइडों से हमारा जो होता है वो टेक्स्ट बाहर निकल रहा होता है जब हम कोई उसे बड़ा बॉर्डर दे देते हैं। लेकिन अगर हम उसके अंदर पैडिंग्स वगैरह को यूज करेंगे तो वो चीजें हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि हमारा कैसा होगा ये लेसन, ये कैसे स्टार्ट होगा, क्या क्या चीजें हमें इसके अंदर करनी होगी। तो मैं अपनी एक्सरसाइज फाइल पे चला जाता हूँ। CSS file XP Academy पे आप क्लिक करते हैं जो कि आपकी डीवीडीज के अंदर मौजूद होंगी। मैंने इसको ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद आज का जो हमारा लेसन है, लेसन नंबर 18 है, इसके ऊपर आप डबल क्लिक कर दें। ये बेसिकली वही लेसन है जो हमने इससे पहले वाले लेसन के अंदर देखा था, margin। Margin का कंसेप्ट इधर था। अब इसके अंदर मैं आपको पैडिंग्स यूज करना बताऊंगा। तो इसी के ऊपर आप, आप आ जाएं, राइट क्लिक कर दें, edit with notepad plus plus के ऊपर आप क्लिक कर डालें। आपने क्लिक किया, आपके पास ये ओपन हो चुका है। और यहां से मैं अपने पास जो मेरे पास लेफ्ट margin है मैं जस्ट उसको खत्म कर देता हूं। यहां से मुझे और कुछ नहीं चाहिए होगा, जस्ट मैं अपने पास लेफ्ट margin जो मेरे अपना है वो मैं यहाँ पे खत्म कर देता हूँ। ठीक है, आप इधर आ जाएं और इसे एक रिफ्रेश कर डालें। और थोड़ा सा margin मैंने यहाँ पे भी देना था, टॉप वाला, ये इसको मैंने देना है इमेज के लिए। ठीक है, वापस आप इधर आ जाएं और इसे रिफ्रेश कर डालें तो आपके पास आपकी ये शेप बन चुकी है। अब स्टूडेंट्स मैं क्या करूंगा, मैं हेडिंग्स के ऊपर आपको इफेक्ट डाल के देता हूं पहले, फिर उसके बाद आगे की तरफ निकलते हैं। और मैं ये कुछ जो margin हैं ये बढ़ा देता हूं, मैं इनको अपनी जगह पर बाय डिफॉल्ट ही ले आता हूं। ठीक है, ये नहीं कि इनको मैं अभी ब्लॉक कर देता हूं।
आप इसको भी ब्लॉक कर डालें और अगेन, ठीक है, ये आपके पास ब्लॉक हो चुका है। रिफ्रेश कर डालें तो आपके पास ये ऐसा हो जाएगा। अब हम कर रहे क्या, देखिए मेरे पास ये बॉर्डर है ऑलरेडी, मेरे पैराग्राफ्स में बॉर्डर लगा हुआ है। मैं ये चाह रहा हूँ मेरे पास ये जो बॉर्डर में ये जो वैल्यू है पैराग्राफ वाली, ये आगे जो वर्डिंग लिखी हुई है आगे निकल कर आ जाए दोनों तरफ से। तो सबसे पहले तो मैं जो चीज़ इसको आपको इफेक्ट डालना बता रहा था वो क्या है, इसके अंदर मैंने आपको बताया था पिछले लेसन के अंदर, जब मैं इसको बॉर्डर टाइप कर देता हूँ यहाँ पे बॉर्डर, और इसको मैं रेडियस देने जाता हूँ जब, ठीक है, क्योंकि बॉर्डर में आपके पास एक वैल्यू होती है रेडियस की, आप इसको बॉर्डर रेडियस दे देते हो, आपने इसको बॉर्डर रेडियस दे दिया, स्पेलिंग मैंने ठीक की है, और आप इसे कहते तो हमको हर तरह से बॉर्डर चाहिए तकरीबन 45 पिक्सल्स का, ठीक है। कंट्रोल एस आपने कर दिया, आप इधर आ जाएं और इसको आप रिफ्रेश कर दें। तो देखें यहाँ पे जैसे मैंने इसको रिफ्रेश किया तो मेरे पास ये, मेरे पास कर्व तो बन चुका है, लेकिन यहाँ पे मेरे पास ये परफेक्ट नजर नहीं आ रहा। ऐसा क्यों है? क्योंकि देखें आपका टेक्स्ट इधर से भी बाहर निकल रहा है और यहाँ से देखें इधर से भी आपके पास आपका टेक्स्ट परफेक्ट नहीं आ रहा। तो अब इसको एडजस्टमेंट करनी है, मैं अपने टेक्स्ट को दाएं बाएं मूव करना चाह रहा हूँ। तो मूव करने के लिए जो चीज़ यूज की जाती है वो आपके पास आपकी होती है padding, और padding आपके पास करेगी आपके एलिमेंट्स के अंदर जाके, यानी कि आपका ये जो पैराग्राफ का जो एलिमेंट है बॉर्डर, इसके अंदर रहकर काम करेगी। तो अब देखते हैं पैडिंग्स के लिए, मैं इधर ही आ जाता हूँ, अपने पैराग्राफ के अंदर ही padding को टाइप कर देता हूँ। तो आप टाइप कर दें, मैं इसे देता हूँ padding जो मेरे पास है, जो आप इसे पहले वैल्यू देंगे, और ये आपके पास शॉर्ट फॉर्म होती है आपके पास, ठीक है। अब शॉर्ट फॉर्म में क्या होता है, आप इसको दे सकते हैं लेफ्ट padding दे सकते हो, आप इसको राइट padding दे सकते हो, आप दाएं बाएं जो भी आप इसे padding देना चाहें आप इसको वो असाइन कर सकते हैं। तो हमारी जो इसको padding मिलेगी वो क्या है, मैं इसको ओवरऑल जो देना चाह रहा हूँ यहाँ पे मैं इसको देना चाह रहा हूँ 45 पिक्सल्स की देना चाह रहा हूँ। कंट्रोल एस किया, मैं इधर आ जाता हूँ यहाँ पे और मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। जैसे मैंने इसको रिफ्रेश किया तो देखिए मेरे पास ये जो है 45 पिक्सल्स हर तरफ से इसने बढ़ा दिया है। अब हर तरफ से तो मुझे डेफिनेटली चाहिए नहीं था, ऐसे करने से तो क्या होगा, मेरे पूरे पैराग्राफ जो होंगे राउंड भी हो जाएंगे और लेकिन हर तरफ से मजीद एक्स्ट्रा स्पेसेस बीच में आ जाएंगी और ये स्पेसेस margin से कंट्रोल नहीं होती हैं। तो इसके लिए फिर आपको यूज करना पड़ता है पैडिंग्स की। ये तो आपके पास padding की शॉर्ट फॉर्म है जो ओवरऑल पैडिंग्स को कंट्रोल करता है। तो इसको भी मैं यहाँ पे ब्लॉक कर देता हूँ। अब जो मुझे चाहिए वो मुझे क्या चाहिए, padding को मुझे लेफ्ट साइड से यूज करना है, then padding को मुझे राइट साइड से यूज करना है। हर तरह से मैं इसको अपनी मर्जी के मुताबिक यूज करना चाहूंगा, ठीक है। तो उसके लिए फिर आप क्या कर देंगे, आप इधर आ जाएंगे, टाइप कर दें padding, मैंने इसको टाइप कर दिया padding, मुझे padding चाहिए लेफ्ट साइड से, आप इसे ले देख सकते हैं लेफ्ट, मैंने इसको लेफ्ट साइड दे दिया। कितनी चाहिए आपको? मुझे चाहिए यहाँ पे लेफ्ट साइड से मजीद आगे चाहिए 45 चाहिए, या बढ़ा कम कर दे 30 कर देता हूँ मैं यहाँ पे। तो 30 क्या है, पिक्सल्स है मेरे पास, ठीक है। कंट्रोल एस करें और इधर आ जाए। अब देखिएगा जैसे मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ तो देखा आपने हर तरह से मेरे पास ये जो थी, क्योंकि मैंने आप इसको टॉप padding तो दी नहीं है, जस्ट मैंने जो इसको padding अप्लाई किया वो क्या मैंने किया, इसको लेफ्ट padding दे दी है, ठीक है। तो अब मेरे पास ये लेफ्ट और राइट दोनों तरफ ये इफेक्ट्स डालेगा। क्यों? आपके पास यहाँ पे भी देखिए इक्वल स्पेसेस नजर आ रहे हैं और यहाँ पर आ जाए, यहाँ पे भी आपको सॉरी आपके पास लेफ्ट साइड से इसको ये स्पेसेस देगा और यहाँ पे देखिए आपके पास नजर नहीं आ रहे, ठीक है। तो लेकिन मुझे लेफ्ट राइट दोनों तरफ से चाहिए, तो फिर उसके लिए आपको क्या करना होगा, अगेन आप उसको कॉपी करें और यहाँ पर आ जाएं। तो उसके लिए फिर आप इसको राइट साइड दे दें, ठीक है। अब मैंने इसको राइट साइड दे दिया, अब आपके पास दोनों तरफ से इक्वल इफेक्ट आपको डाल के दे देगा, ठीक है। देखें आपके पास यहां से भी इसने क्या किया, ये आपके पास बॉर्डर था, इधर से इसने इसको 30 के फासले पे ले गए और इस तरह से भी इसको ये 30 के फासले पे ले आया, यानी कि पिक्सल्स के फासले पे उठाकर आगे ले आया। तो इस तरह से आपके पास देखें ये आपका पैराग्राफ का एरिया परफेक्ट हो जाएगा। यही काम आप हेडिंग्स के अंदर भी कर सकते हैं, यही काम आप इमेजेस के अंदर भी कर सकते हैं। और इस तरह से मुझे टॉप और बॉटम से भी कुछ कुछ एरिया से padding का दे देना है। तो ये स्टूडेंट्स याद रखिएगा, padding और margin आपके पास वो चीजें हैं जो CSS के अंदर आपको अगेन अगेन यूज करनी पड़ती हैं और है भी बहुत आसान है, तो इसलिए इनके ऊपर प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा, बहुत प्रैक्टिस आपने करनी है। तो देखें टॉप से मेरे पास ये वैल्यू आ चुकी है। इस तरह से मैं ये चाह रहा हूँ कि मेरे पास अगेन padding आ जाए और ये padding जो मेरे पास हो ये मेरे पास आ जाए, बॉटम से आ जाए। यहाँ पे बॉटम मैंने दे दिया, कंट्रोल एस कर देता हूँ और मैं भी इसे रिफ्रेश नहीं करता हूँ। मेरा माउस देखिए ये बिल्कुल यहाँ पे है इस लाइन के ऊपर। अब देखते हैं क्या होता है। एफ फाइव प्रेस कर दें, जैसे मैंने एफ फाइव प्रेस कर दिया, देखिए माउस से थोड़ी सी नीचे आ चुकी है। तो ये आपके पास आपकी पैडिंग्स होती है। I hope अब आपको margin और padding के अंदर ना तो कोई कंफ्यूजन होगी और ना ही आपको कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो रही होगी, क्योंकि मैंने आपको बिल्कुल इसको स्टेप बाय स्टेप्स करके मैंने आपको समझाया आपके पास margin क्या चीज है और आपके पास आपकी पैडिंग्स क्या चीज है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। और जरूरत सिर्फ एक बात की है, वो क्या है, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको ये बेहतर क्लियर होगा। अक्सर हम लोग पैडिंग्स को यूज करते हैं, हेडलाइंस पर भी यूज करते हैं। हमारे पास जैसे ही वो कोई भी हेडलाइन आए, वो हेडलाइन जो हमारी हेडिंग्स होती हैं जैसे ही वो आ जाए तो उनमें कोई फासला ऑटोमेटिकली हम padding के थ्रू छोड़ देते हैं। उससे वो थोड़ा सा अच्छा भी लगता है, खूबसूरत भी दिखाई देता है और उसके साथ बॉर्डर को लगा के इसके पीछे हम बैकग्राउंड भी लगा देते हैं। इस तरह की चीज़ें वगैरह हम आपको दे देते हैं, उससे, उससे अपनी वेबसाइट्स पर मेंशन कर देते हैं। हमारी वेबसाइट की खूबसूरती बढ़ जाती है इस तरह से और हमारा मटेरियल भी अच्छा हो जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये तो था आज हमारा padding का लेसन। इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो नेक्स्ट लेसन में फिर मैं हाजिर होऊंगा मजीद मालूमात और अपडेट के साथ। आप मजीद मालूमात और अपडेट के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.xbacademy.com।
अगर डियर स्टूडेंट्स अगर आप इन डीवीडीज़ की कंप्लीट कलेक्शन हासिल करना चाह रहे हैं तो प्लीज़ कॉल करें zero three four three nine zero one triple seven nine पे। ईमेल करें xpacademy@ymail.com। स्काइप पे ज्वाइन करें, हमारा स्काइप का आईडी है एक्सपी अकेडमी, सेम हमारा फेसबुक का भी आईडी है एक्सपी अकेडमी। तो डियर स्टूडेंट्स हमें लाइक्स करना ना भूलिएगा, अपनी दुआ में भी याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए मुझे आप इजाजत दें। अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम।